अवसाद पूछें तो दलित है पुछड़ा है मुस्लिम है महिलाएं हैं ज्यादा प्रफ़ांत है नोकरी कहां मिले भी बाइक बेज दिया वी असनल बेचा रेल बेचा बचाने की लडाई है मेरी कर जाएगी नेतागिरी चंकाने के लिए तो कुछ तो डरे है आप जितना ज्यादा सरकों पर निकलोगे वो तदह ही आप की जीत होगी और रहुल जी ने केवल भरस्टाचार की बात नहीं है गरीबों, मजलुमों, महिलाओं के लिए हमेशा आवाद उठाई है जो 4000 किलोमीटर चले बेरोजगारी महाँगाई की खिलाब देश में नफरत जो फैल गई है उसके खिलाब की था अब रहुल जी की बात को सभी मानने लगे हैं कल रार्विन के जरिवाल जी ने भी कहा वो तो एक कदम और आगे चले गए हैं कि अडानी का पैसा नहीं मोदी का पैसा है हलाकि अडानी और मोदी में कोई फरक नहीं ही वही काला धन का दुर्पयोग हुरा पूरे देश में राहुल जी ने हमला बोल दिया तो ये लोग उतर आए आज लोग तंत्र बचानी की बात हैं दोस्तों या नहीं कि मैं कांग्रिस का हूँ या हमारे चेर्मेन ग्रोट पार्दी जिल्ली के चेर्मेन हैं आप जरा सोचो जब से मोदी आये हैं कहीं नोकरी हैं रात दिन नफरत महंगाई कितनी बढ़ी हैं ये सामने दिखता ने लेकिन हिंदू मुस्लिम की आड़ में बहुत लोग अभी भी भ्रह्मी थी अवसाथ पुछें तो दलित हैं पिछड़ा है मुस्लिम हैं महिलाएं हैं ज्यादा प्रपान थी नोकरी कहां मिले भी वाइंक दिया वी असनल बेचा रेल बेचा बंदर का बेचा जहाद्य बेचती हैं कोईला बेचती हैं कुछ छोड़ा नहीं जा रहा हैं और देश्ट की जो को रोजडार देने वाला मंसमी होती हैं उसकी कमर तोड़ते हैं ये दद राहुल जी को सीनी में हैं हमारी लडाई रड़ है हमारी लेवी ये सवभाग एकी बात है आज जब आप जाएं यहां से लोट के फिल कहना कि चलो एक बड़ा और धरना करते हैं एक और बड़ा शत्या ग्रह करते हैं लोग कंत्र की बचाने की लडाई है मेरी कर जाएगी राहुदानी जी की भी कर जाएगी हम लोग इसमर्ख से हैं यानि खाने पीने की कमी तो नहीं है लेकिन आप में से ज़्यादातर लोग प्रभावित हों देश की जंता मरें आवाज दबाई जाएगी तो यह मत सोचना है कि अपनी नेतागिरी चमकाने के लिए राहुल जी कर रहा है या मैं कर रहा है या हमारे साथी कर रहा है ये वास्तों में हमारे दिल की एक बात है बड़े मुस्किल से आजादी मिले है बड़े मुस्किल से आजादी मिले है अगर बोलने की आवाज चिन रही तो माना उपाशू में कोई अत्त नहीं होगा एट प राहु दान्दी जी जैसा एक और मामना मुहम्मद साइजल अप लच्छ दीज पे अम्पी का है उनको सजा मिली उन्होंने इस्टिक कराया लेकिन फिर भी लोगसबाय स्पीकर ने उनको बरकास कर दिया आज अपने आप उनको बहाल कर दिया तो कुछ तो डरे है है आप जितना जादा सडको पर निकलोगे वो तदा ही आपकी जीत है और सब्ता में एक दिन आदा दिन निकाल देना दिन में घंटे आदा घंटे निकाल देने से आपके रुजदार में आपके आराम में आपके घर पर कोई फरक नहीं पड़ेगा लेकि देन इसको बचा से तो मैं इनी सब्तों के साथ मेडिया के साथ हूँ तो बात करते हुए बिराम करूँगा कोई सवाल होगा मैं जवाब दूँगा और इसके बाद एक दो इस पीकर अगर मच गये हैं अभी डाक्टर ओम सुदा जी आए हैं उनका ओजश्वी भासर के बात इसका समापन हम कर करेंगे तुकि हम तैयारी मार्श के तरफ से मार्श करने के लिए आए हैं सत्याग्रह तो अचानक हमने बदला हैं उस जिहाज से हमें दो बजे तक गेड़ बजे तक ही चला सकते हैं तो धन्रबाद कोई सवाल है सर एक सवाल मेरा लोक्तांत्रिक तरीके से चुना हुआ ए सब्सक्राइब कर दिया जाता है इस मुद्देपक्ष यह संबाइदाने कुझता है विपक्ष कितना आपके साथ खड़ा है या न्याय हमारे ही साथ नहीं हुआ विपक्ष के साथ में भी 18 विपक्ष की पार्टियां एक साथ आ चुकी है